JDU विधायक bima bharti के पति अवधेश मंडल, बेटे और भतीजे समेत नौ लोगों को मोकामा पुलिस ने आर्म्स एक्ट के उल्लंघन में गिरफ्तार किया है। हाथीदह थाना कांड संख्या सत्रह बटे चौबीस में कुल नौ लोग आर्म्स एक्ट के तहत गिरफ्तार हुए हैं। इनके पास से पुलिस ने तीन राइफल और बड़ी संख्या में गोलियां बरामद की है। सभी आरोपियों को बाढ़ जेल भेजा गया है। बता दें कि बिहार में फ्लोर टेस्ट से पहले bima bharti ने आरोप लगाया था कि उन पर कल रात से दबाव बनाया गया है। bima bharti ने आरोप लगाया कि फ्लोर टेस्ट के लिए बेटे को बंधक बनाया गया। उन्होंने यहां तक आरोप लगाया कि उनके बेटे का अपहरण किया गया है। सरकार का धौंस दिखाकर पुलिस उनके पति और बेटे को ले गई। bima bharti ने आरोप लगाते हुए कहा कि इसमें सरकार की मर्जी है। इस बीच विधायक bima bharti और दिलीप राय के कथित अपहरण में जेडीयू के विधायक डॉक्टर संजीव और पूर्व विधायक इंजीनियर सुनील के संदिग्ध भूमिका बताते हुए पूर्व मंत्री और जेडीयू विधायक ने पटना के कोतवाली थाने में प्राथमिकी दर्ज कराई है। सुधांशु शेखर ने विधायक bima bharti और दिलीप राय के अपहरण का आरोप लगाया है। उन्होंने पुलिस को बताया कि गठबंधन का समर्थन करने के लिए दोनों को डरा धमकाकर अगवा कर लिया गया है ताकि 12 फरवरी को वो जेडीयू के विरोध में वोट करे। दोनों विधायक से शिकायत देने तक उनका संपर्क नहीं हो पा रहा था। इस संबंध में डीएसपी कानून एवं व्यवस्था ने बताया कि 11 फरवरी को आवेदन दिया गया था। मुकदमा दर्ज कर आरोपों का सत्यापन किया जा रहा है। तो वहीं जांच के दौरान मोटी रकम की जो पेशकश की गई है उसके स्रोत का भी पता लगाया जाएगा। Bureau report, city post live.